किसी फिल्म का ऐसा रीमेक बनाना कि लोग ओरिजिनल वाली भूल के आपकी रीमेक को ही ओरिजिनल समझने लग जाएं ये सूपर पावर अजय देवगिन के पास है और इसी रीमेक को युनिवर्स में बदलकर ऐसी फिल्म बनाना जुसमें आधा वॉलिवुड एक साथ आ जा सिंगम की हवा कोई और चुरा के ले गया तो बॉस कहानी वाइस सिंगम में जादा कुछ सर्प्राइज मिलेगा नहीं रामायन का कॉंसेप्ट उठाया उसको सिनमा में बदला और आक्शन को इमोशन से जोड़ दिया शिरुवात कैसे होगी फिल्म खतम कैसे होगी बीच मे क्या क्या हो सकता है सब कुछ आपको पहले से पता है कहानी को समझने में 0% महनत नहीं करनी है मैक्स में पढ़ाते हैं ना पैरलल लाइन एक दूस्टे के आमने सामने तो बस सिंगम की स्टोरी रामायन के बिल्कुल पैरलल है फिल्म में बार बार समझाया भी जाएगा कि इ सिंगम को उसमें प्रेजेंट किया है हां तो राम हो गए सिंगम सीता हो गई अवनी सिंगम और रावन बाप रे रावन अर्जन कपूर इनकी वज़े से ये फिल्म दस बार दुबारा देख लूँगी मैं वैसे जैके श्रॉप वाले लीग फोटो और विडियो भी सोशल म लगने वाला किसी को भी देख कर नई कैरेक्टर्स इस कॉप युनिवर्स में शामिल हो चुके हैं बट मुझे अभी भी डाउट है जब इनकी अलग से अकेली फिल्म आएगी तो लोग थीटर में उसको देखने जाना पसंद करेंगे भी या नहीं स्पेशली रनवीर सिंग का इतना जादा ओवर कॉमेडी का डोस जेलने के बाद सिंबा पार्ट टू पे संकट के बादल अभी से नजर आ रहे हैं मुझे और भाई दिपिका पादुकोंट को लेकर अलग से लेडी सिंगम नाम की फिल्म बनाने के बारे में सोचना भी मत कुछ फीली नहीं हुआ क्यों आएं किसली आएं क्या काम था तो क्या रोहिच रिटी ने ओडियंस के सिंगम के साथ 11 साल पुराने कनेक्शन का फाइदा उठाया और पैसे छापने के लिए देखी दिखाई फिल्म दुबारा बना दी जी बिलकुल नहीं सिंगम अगेन एक प्रेजेंटेशन बेस्ट सिनिमा है माने सीन क्या है उससे जादा मैटर करता है कि उस सीन को दिखाया कैसे गया है जब थीएटर में आप ऐसी फिल्म देखने जाओ जिसकी पूरी कहानी पहले से पता हो फिर भी धाई घंटे एंड तक बैटने को मजबूर हो जाओ सिंगम एक प्रॉपर मास सिनिमा नहीं है इससे आप KGF, RRR वाली एक्सपेक्टेशन्स मत लगाना बस इतनी सी बात दिमाग को समझा दी तो समझो सिंगम एकन ने बॉलिवूट फांस की लोटरी लगा दी इतने सारे स्टार्स को सिफ एक टिकेट खरीद के देखना आइडिया बुरा नहीं है आजे देवगन को लिटरिली गौड लेवल पे बिठा दिया है उनका कैरेक्टर ओरिजिनल तोरफोर वाइब्स देता है मुह से बातें और हाथ पैर से लातें दोनों दमदार होंगी फिर बैग्राउंड में जब रवी बसरूर का म्यूजिक थेटर्स के स्पीकर्स को फार्टा है ना बाइदावे रवी बसरूर वो हैं जिन्होंने केजी एफ में थेटर्स को स्टेडियम बना दिया था हाँ तो सिंगम अगेन का म्यूजिक इस फिल्म की रीट की हड़ी है गाने सोशल मीडिया पर ठंडे हैं लेकिन थेटर में फिल्म के हर सीन को गरम कर देंगे और अब वो इंसान जिसने रिकॉर्ड बनाया था बॉलिवुड में सबसे ज़्यादा ट्रोल होने का दो स्पैरों में गिरना पड़ेगा अर्जुन कपूर के विलन नहीं विलन का बाप Honestly बताऊं Singham Again में अगर कुछ exciting था तो वो अर्जुन कपूर एजरावन को सोचना था और फिर actually फिल्म में उनकी entry ने रॉंक्टे खड़े कर दिये ऐसा पागलपन के साथ फिल्म में इनका face reveal हुआ ना कि literally पहली बार समझाया कैसे बॉलिवुड हीरो बनाने के चक्कर में एक अच्छे विलन को बरबाद कर देता है danger लंका जो character है अर्जुन का फिल्म में वो अपने नाम के साथ सबसे जादा justice करता है माने पूरा cop universe अर्जुन से लड़ने गया तो हाँ अर्जुन का character उस level का feel होगा ये जब आते हैं इनके पीछे अलग सा music बचता है वो दूसरी कमाल की चीज है इस फिल्म में पहली ये चाकु है जिससे अर्जुन ने सबको हिला डाला है और भाई वो दूसरा actor जिसको सबसे बड़ी कमजोरी मान रहे थे लोग फिल्म की टाइगर भाईया उनके action ने आग लगा दी इनकी फिल्म आईगी तो मैं पक्का देखने जाऊंगी और फिर आते हैं अक्षे कुमार और सल्मान खान एक बढ़िया तो दूसरा महा घटिया भावनाओं में भेकर आप चुल्बुल चुल्बुल चिल्ला तो दोगे लेकिन उस कैमियो का लिटरली कोई लॉजिक नहीं है इस फिल्म में सल्मान को टोटल वेस्ट मारा गया है मुश्किल से 10 सेकेंड होगे बट जीरो इंपक्ट है जो सपने देखे थे हमने दबंग वर्सिस सिंगहम के वो शायद फ्यूचर में पूरे हो सकते हैं लेकिन इस बार जबर्दस्ती उनको इस फिल्म में घुसा के बरबाद कर दिया अक्षे कुमार बढ़िया है उनका रोल सल्मान से तो लंबा ही है साथ मैं आक्शन प्लस एंट्री का लेवल बता देता है कि सिंगहम को अगर इस कॉप यूनिवर्स में कोई टक्कर दे सकता है तो वो सिर्फ सूरिबंशी है ये बात शाथ सुनने में अच्छी ना लगे लेकिन तारीफ कर रहे हूँ क्योंकि सिंगहम अगेन शाथ बॉलिवुड में बनने वाली आज तक की सबसे बेशर्म फिल्म होगी सब कुछ अल्रेडी लोगों को पता है सारे कैम्योस का आइडिया पहले से लग चुका है एंडिंग सीन कैसे खतम होगा बच्चा बच्चा जानता है सर्प्राइज में कोई एफर्ट नहीं डाला है फिर भी इस फिल्म में ऐसा माहौल बनाया है थेटर्स में क्या टिकिक खरीदोगे सिंगम अगेन को पांच में से तीन स्टार्स मिलेंगे पहला सिफ अजे दिवगन और अर्जन कपूर के नाम पहला एक्सपेक्टेट था लेकिन दूसरा वाला सबसे बड़ा एक्सपेक्टर निकला दूसरा रोहिच रिटिका रामायन में क्रियेटिविटी लगाके अपने यूनिवर्स में ओडियन्स को इमोशनली कनेक्ट करना तीसरा जो म्यूजिक के साथ खेला है उसने नॉर्मल सीन को भी बड़ा बना दिया बाग्राउंड म्यूजिक अर्जन का प्लस सिंखम का अलग से चाली सा वाउ था नेगेटिव में आते हैं रामायन की कहानी माने सिंखम में जीरो सस्पेंस कुछ ट्विस्ट नहीं कुछ सर्प्राइज नहीं फ्लैट रोड के जैसा दूसरा अर्जन कपूर का बिल्डप इतना बनाया लेकिन लास्ट में सब कुछ मामूली सा कर दिया धाई घंटे से कम में फिल्म खतम करने की जलबाजी ने पानी फेड़ दिया इमानदारी वाली बात फिल्म वन टाइम वाच है लेकिन प्लीज केजी एफ आररार इन सब को दिमाग में लेकर मत जाना वैसा मास नहीं है प्लस ओरिजिनल सिंहम जैसा क्लास भी नहीं है बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या आपको कुछ शिकायब करनी हो तुम आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाओंगी वनत खुड़ा से इंतजार करिए मिलूंगे आपसे अगले वीडियो में टेक केर बाई बाई